सुनते हो आपके यहाँ मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की जरूरत है तो मेरे भाई को रख लो। अरे जो साला वहां परफॉर्म नहीं कर पा रहा वो आपकी कंपनी में आके परफॉर्म कैसे कर देगा? हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari और मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड का। हमारी company stainless steel modular kitchen के मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम है, डीलरशिप शोरूम है। अब इतने बड़े बिजनेस को संभालने के लिए एक बेहतरीन टीम की जरूरत होती है और जब हमने टीम का डेवलपमेंट करना शुरू किया, टीम बनाना शुरू किया, तो बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने आई और जैसे जैसे हम समस्याओं को हल करते गए एक बेहतर टीम बनके तैयार हुई और जब बेहतर टीम बनके तैयार हुई तभी हम अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जा सके। तो आज वो छह ऐसी मिस्टेक्स मैं आपको बताने वाला हूं जो एक कंपनी किसी स्टाफ को हायर करते समय कर देती है, जिसका भुगतान उसको ऐसे लॉस में करना पड़ता है जिसकी कभी भरपाई नहीं हो पाती। तो बात करते हैं टॉप hiring मिस्टेक्स की, ताकि आप सही तरीके से चयन कर सके कि कौन से Employees आपकी कंपनी के लिए बेहतर होंगे और आपके लक्ष्यों को हासिल करने में आपकी ठीक से मदद करेंगे। Depending upon your family, friend, relative and social references. कई बार हम लोगों को हायर करने के लिए ना डिपेंडेड हो जाते हैं कहां पर, हमारे फैमिली पर, हमारे फ्रेंड्स पर, हमारे रिलेटिव्स पर, हमारे सोशल रेफरेंसेस पर। उन्हीं से हम मांगना शुरू करते हैं, अरे भाई कोई बढ़िया स्टाफ हो तो बताना, चार पांच मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव बताना, कभी टेलीकॉलर बताना, कभी वॉचमैन बताना, कभी अकाउंटेंट बताना, कभी सेल्स मैनेजर बताना। बहुत सारी रेफरेंसेस हम मांगना शुरू कर देते हैं। और अगर ये बात आपने अपने घर में फैमिली में बैठ के कही ना और आपकी वाइफ ने कहा जी सुनते हो आपके यहाँ मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की जरूरत है तो मेरे भाई को रख लो। अरे जो साला वहां परफॉर्म नहीं कर पा रहा वो आपकी कंपनी में आके परफॉर्म कैसे कर देगा? दोस्तों यह मैं साला गाली नहीं दे रहा, मैं वाइफ के भाई को बोल रहा हूं। अगर आपकी वाइफ का भाई एक बार आपने हायर कर लिया तो वो काम करे या ना करे आप उसको फायर नहीं कर सकते। इसीलिए ये बात ध्यान रखिएगा कि जब भी आप टीम में लोगों को हायर करें तो ऐसे लोगों को हायर बिल्कुल ना करें जिनको आप आसानी से फायर नहीं कर सकते, क्योंकि परफॉर्मेंस अगर कोई व्यक्ति नहीं देगा तो उसको फायर करना जरूरी होगा। तो आपको फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव और सोशल रेफरेंसेस पर डिपेंडेंट नहीं रहना, क्योंकि यहां से मिलने वाले रेफरेंसेस कई बार वेल परफॉर्मर नहीं होते, क्योंकि ज्यादातर उन लोगों का रेफरेंस देते हैं जो वहां परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, कहीं और परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, उनके पास कोई काम नहीं है, उनके पास कोई job नहीं है, वो वेले बैठे हुए हैं, उनको आपके पास भेज देते हैं और मजबूरन इंटरव्यू में आपको उन्हें पास करना पड़ता है, जिसकी वजह से नॉन परफॉर्मिंग टीम बन के तैयार हो जाती है और आपके सपने धराशायी हो जाते हैं। दूसरी जो मिस्टेक हम करते हैं, hiring anybody who shows up for the interview. हमें लगता है कि हे भगवान कोई भी हमारी कंपनी में आ जाए, जो इंटरव्यू में आएगा हम उसी को रख लेंगे, जिसकी वजह से कई बार नॉन परफॉर्मिंग लोग उस इंटरव्यू में बैठ जाते हैं और आपको लगता है तो मुझे तो एम्प्लॉय की सख्त जरूरत है, चाहे उसके अंदर कैपेबिलिटी हो या ना हो, आप उसको हायर कर लेते हैं। आपको लगता है ना टीम होगी तभी काम करेंगे, अरे धीरे धीरे सिखा लेंगे, अरे धीरे धीरे समझा लेंगे, इसकी काबिलियत में इजाफा कर देंगे, इसको मोटिवेट कर देंगे, इसको अच्छी सैलरी पैकेज दे देंगे तब काम कर लेगा। लेकिन फ्रेंड्स जो नॉन परफॉर्मिंग पर्सन है ना, वो किसी भी तरीके से ठीक तरीके से परफॉर्मेंस दे ही नहीं पाएगा। कहते हैं the way you do one thing the way you do all. कोई भी व्यक्ति एक काम जैसे करता है ना, वो हर काम वैसे ही करता है। इसीलिए आपको बहुत जरूरी है इस बात को समझना कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो भी इंटरेस्ट शो करे आप उसी को हायर कर लें। इस बात का जरूर हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, hire not just for the title but for the performance. कई बार हमारी कंपनी में एक ऐसा पद खाली हो जाता है जिसको भरने की चाहत में ना हम किसी भी व्यक्ति को पकड़ लेते हैं। हमें लगता है कि ये व्यक्ति, इसके पास ये टाइटल है, उसी व्यक्ति को उस job पर रख लेते हैं। कई बार हम ये भी देखते हैं कि वो व्यक्ति कहाँ कहाँ बड़ी बड़ी कंपनीज में काम कर चुका है, कितना उसका पास्ट एक्सपीरियंस है, और बिना उसकी टेस्टिंग करे, बिना उसकी काबिलियत को जाने हम उसको हायर कर लेते हैं। हम कई बार ऐसी मिस्टेक कर देते हैं जहां पर हम लोगों को उनके टाइटल की वजह से अपॉइंट कर लेते हैं, जबकि हमें क्या देखना चाहिए कि उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस क्या है, वो कैसे बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट मिस्टेक है ना, टॉकिंग मोर देन इवेल्युएटिंग। ये एक समस्या ना एक स्मॉल स्केल business owner की होती है। जब उसके पास कोई इंटरव्यू के लिए आता है ना, तो उसको ऐसा लगता है कि यार कहीं ऐसा ना हो कि ये मेरी कंपनी में इंटरव्यू देने के बाद मुझे सिलेक्ट ना करे। मतलब यहाँ पर सोचने का नजरिया जो होता है ना ओनर का, वो बदल जाता है। यार कहीं ये मुझे सिलेक्ट ना करे, इसने तो बहुत सारी कंपनीज में परफॉर्म किया है, इसका तो बहुत अच्छा पास्ट परफॉर्मेंस है, इसका तो बहुत अच्छा पास्ट एक्सपीरियंस है, कैसे भी करके मेरी कंपनी में आ जाए। जिसकी वजह से इंटरव्यू लेते समय वो अपनी कंपनी के बारे में ज़्यादा बताने का प्रयास करते हैं। मतलब यहाँ पर ज़रूरत होती है इंटरव्यू में सामने वाले व्यक्ति की काबिलियत को इवेल्युएट करना कि वो क्या जानता है, कितना एक्सपीरियंस है, क्या-क्या काम उसने किया है, क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज उसने निभाई है और किस तरह से उसने परफॉर्म किया है। इसकी अपेक्षा हम बताना शुरू कर देते हैं आपकी कंपनी के बारे में, आपके प्रोडक्ट के बारे में, आपके सर्विसेज के बारे में, आपने क्या-क्या बेस्ट किया है इसके बारे में। हम घूम फिर के अपनी बातों को बोलना शुरू कर देते हैं, जबकि हमें करना क्या चाहिए, हमें इवेल्युएट करना चाहिए कि उस व्यक्ति की वास्तविक योग्यता क्या उस काम के लिए वैसी है जैसी आपको चाहिए। ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, ऐसी मिस्टेक कभी ना करें। And the next, not getting tested on the basis of task and assignment. कई बार कहते हैं ना कि किसी व्यक्ति का जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है वो लास्ट इंप्रेशन बन जाता है। मतलब पहली बार में ही वो इतना प्रभावित कर देता है कि ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति तो बहुत बेस्ट व्यक्ति है और मेरी कंपनी के लिए सबसे ज्यादा सुटेबल कैंडिडेट यही है। और यही सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। क्यों? क्योंकि कई बार उसकी छवि प्रभावशाली तो होती है, पर टास्क और असाइनमेंट हम उसको देते नहीं है, जिसकी वजह से उसकी प्रोडक्टिविटी के बारे में पता नहीं चलता, वर्क परफॉर्मेंस के बारे में पता नहीं चलता। तो इसीलिए तरीका क्या है कि फर्स्ट इंप्रेशन के बाद लास्ट इंप्रेशन जब तक बना रहे, उसके बाद तुरंत उन्हें कोई ऐसा टास्क दें जो उसको परफॉर्म करना हो। वो सेल्स से रिलेटेड हो सकता है, मार्केटिंग से रिलेटेड हो सकता है, प्रोडक्शन से रिलेटेड हो सकता है। जिस भी पोस्ट के लिए आप उस पर्सन को हायर करना चाहते हैं, उस पोस्ट से संबंधित कोई टास्क या कोई असाइनमेंट ऐसा दें जिसको परफॉर्म करने के बाद, जिसको तैयार करने के बाद आपको ये लगे कि हाँ ये व्यक्ति उतना सक्षम है जितना प्रभाव इसने फर्स्ट इंप्रेशन में हमें दिया था। तो ये मिस्टेक कभी ना करें कि आप एक व्यक्ति को केवल उसके इंप्रेशन के आधार पर अपॉइंट कर लें। कई बार वो व्यक्ति बेस्ट परफॉर्मर नहीं होगा और वो आपके लिए एक बहुत बड़ी मिस्टेक होगी। Next, lack of confidence on your company, brand और प्रोडक्ट। कई बार एक business owner जो स्मॉल स्केल बिजनेस कर रहा होता है ना, उसके पास जब रिज्यूमे आते हैं और वो देखता है कि जो कैंडिडेट है उसने इन बड़ी-बड़ी कंपनीज पे काम किया है, इन बड़े-बड़े ब्रांड्स के साथ काम किया है, इन टॉप मोस्ट सेलिब्रिटीज के साथ काम किया है, तो उसको ऐसा लगता है कि भाई ये मेरी कंपनी क्यों ज्वाइन करेगा, मैं तो एक स्मॉल स्केल business owner हूँ, मेरा तो छोटा सा काम है, मेरा तो ब्रांड भी बड़ा नहीं है, मेरे तो सपने भी बड़े नहीं है, मेरा तो सेटअप भी उस तरह का नहीं बना हुआ जिन लोगों का, जिन ब्रांड्स का इसने नाम लिया है, और हम उसके प्रेशर में दब जाते हैं, जिसकी वजह से हम उस व्यक्ति को हायर कर लेते हैं, जबकि वो व्यक्ति वास्तविकता में हमारी कंपनी के लिए इतना वैल्यूएबल साबित नहीं होता। इसीलिए अगर आप एज ए एम्प्लॉयर किसी व्यक्ति को हायर करना चाह रहे हैं तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस एंड स्पार्क होना चाहिए कि मेरी कंपनी में केवल वही व्यक्ति आएगा जो बेस्ट परफॉर्मर होगा, जिसकी परफॉर्मेंस इतनी बेहतर होगी कि वो मुझे आसानी से नेक्स्ट लेवल तक ले जा सके, उसकी नॉलेज इतनी बेहतर होगी जो हमारे विजन को अचीव कर सके। ये बातें आपको देखना बहुत जरूरी है। अगर आप इन छह बातों का ध्यान रखते हैं तो आप आसानी से अपनी कंपनी में एक बेहतर टीम को हायर कर सकते हैं और अपने टारगेटेड रिजल्ट्स को अचीव कर सकते हैं। इसके अलावा बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि आने वाले वीडियोस में हम आपके सभी सवालों का जवाब दे सकें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।